Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Probability ही ratio है, ये मैं कहता था और आप सुनते थे। आज मैं प्रूव करके दिखाऊंगा, तीन सवाल कराऊंगा और probability यानी प्रायिकता जो आपका चैप्टर है, जो टफ चैप्टर है, उसको हम लोग आसानी से करेंगे, साथ में करेंगे। बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है कि probability होता क्या है, फेवर अपॉन टोटल, ये फॉर्मूला है, आपने पढ़ा भी होगा और इसी से मैं आपको प्रूव करके दिखा देता हूँ ताकि आप फील करने लगेंगे कि यार ये आपका अपना चैप्टर है, ताकि आपको इससे डर नहीं लगेगा। That's what I want to prove here. Okay guys, चलिए देखते हैं। अगर मैं बोलूं कि probability, तो आप बोलोगे सर फेवर अपॉन टोटल, ये होता है probability, मतलब ऐसी इवेंट्स जो हमारे फेवर में हो और टोटल इवेंट्स जो टोटल हो, favour upon total, that is probability. हमने ये फॉर्मूला पढ़ा हुआ है। आपने ऐसा भी पढ़ा हुआ है कि यार अगर एक डाइस है, वहां पे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ये नंबर्स हैं, और कोई बोले कि भाई एक डाइस थ्रो किया, इवन नंबर की probability बताओ। भाई लूडो तो खेला होगा, आजकल तो ऑनलाइन लूडो भी खेल रहे हैं लोग, है ना। तो कहने का मतलब है कि आप बोलोगे यार इवन नंबर है ये वाला, ये वाला और ये वाला, यानी three by six, one by two, ये आपको आता है। अच्छा, इसको थोड़ा सा और बोलें, अगर मैं कहूँ कि एक बैग है, उसमें फाइव ब्लू, सिक्स रेड और एट ग्रीन बॉल है, और कोई बोले कि नहीं बताओ probability ग्रीन बॉल की, तो क्या बोलोगे? फेवर में आठ है, टोटल है नाइनटीन, फेवर अपॉन टोटल, ये आपका ratio है। यहां तक आपको पता होगा, क्लियर होगा। अब मैं इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा आगे बढ़ा करके बड़े-बड़े सवाल हम खाली देख के कैसे कर सकते हैं ये बताता हूं। ठीक है, ये आपके सामने क्वेश्चन आ गया, इसको एक बार रीड करते हैं पहले। In a bag there are four types of balls, red, yellow, blue and white. Number of white balls in a bag is 50% more than yellow balls. Probability of picking a blue ball is 1 by 3 and probability of picking a red ball is 1 by 9. अब यहाँ पे समझने की कोशिश करो कि probability ब्लू बॉल की है कितनी, 1 by 3. Probability red ball की कितनी है, 1 by 9. बट एक चीज का ध्यान रखा, रखना कि अभी मैंने ही बताया था कि यार फेवर अपॉन टोटल होता है, तो टोटल तो दोनों का सेम होना चाहिए था, यहाँ अगर नाइन है तो यहाँ भी नाइन होना चाहिए था, बट यहाँ पे नाइन नहीं है, तो तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आपका थ्री बाई नाइन हो गया। ratio में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता। टोटल ये, टोटल ये। अब हम इसी को क्या लिख देंगे, ध्यान से बस सुनना है आपको। हमारा टोटल कितना हो गया नाइन, हमारा ब्लू कितना हो गया, अब इसके सामने वाला तीन, हमारा रेड कितना हो गया एक, तीन एक चार। अच्छा ब्लू प्लस रेड चार हो गया। तो अब देखो बचा क्या क्या है बैग में, कितने बॉल्स थे, red yellow blue white. Blue और रेड हमने निकाल दिया तो येलो और व्हाइट बचा हुआ है, तो ये पांच आ गया, येलो प्लस व्हाइट पांच आ गया। और यहां पे दिया हुआ है कि number of white balls in a bag is 50% more than yellow balls. तो जो व्हाइट है वो येलो से 50% ज्यादा है, तो मैं यहां ऐसे लिखूं क्या, व्हाइट और येलो 50% ज्यादा, तो मतलब अगर ये दो है ये तीन है। अच्छा ये हुआ कैसे, क्योंकि 50% वन बाई टू होता है, तो ये दो से एक बढ़ा तो थ्री थ्री इज टू टू का ratio आया। और ये फाइव की वैल्यू कितनी है, कहाँ गया कहाँ गया, ढूंढना पड़ेगा, 200, क्योंकि सम व्हाइट और येलो का दिया हुआ है। तो फिर से ratio वाला चैप्टर ही आया ना, मतलब फाइव का मतलब 200, फाइव की जो वैल्यू है वो 200 के बराबर है। तो लिखने को आप ऐसे लिखोगे, अगर कोई बोले कि नहीं भाई करके पूरा देखना है, तो पहली बार आप ऐसे लिख लोगे कि फाइव की वैल्यू 200 तो नाइन की वैल्यू, तो ये 40 हो गया, और फोर्टी इंटू नाइन कितना हुआ 360 हुआ। ये आप पहली बार लिखोगे, लेकिन वैसे कैसे करोगे मैं बताता हूँ ना। फाइव का मतलब 200, वन का मतलब 40, नाइन का मतलब 360। You have to say like this, five का मतलब 200, वन का मतलब 40, नाइन का मतलब 360। ये था आपका सवाल। हमने कैसे किया, सिर्फ और सिर्फ ratio का यूज किया। अभी मैं और आपको सवाल कराता हूँ, सिर्फ और सिर्फ ratio के यूज से हम आंसर निकालेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो क्वेश्चन पढ़ना बहुत जरूरी है। सिक्स ब्लैक, फोर येलो और कुछ पिंक, कुछ पिंक। एक बॉल निकाला गया, रैंडमली निकाला गया from the bag, probability of getting pink colour ball is one by three. अब इसको नॉर्मल आदमी कैसे करता है, या बुक्स में या नॉर्मल इंसान इसको कैसे करते हैं कि ब्लैक है सिक्स, येलो है फोर और पिंक हमने मान वो मान लेते हैं एक्स से है। फिर वो क्या करते हैं कि भाई पिंक की probability निकालनी है, हमें फॉर्मूला पता है फेवर अपॉन टोटल। तो वो क्या करेंगे, x upon ten plus x, और वैल्यू क्या रखेंगे, वन अपॉन थ्री, और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, सॉल्व करेंगे। मैं भी कर देता हूं। तो टू एक्स टेन, तो x की वैल्यू टेन बाई टू यानी फाइव। लेकिन ये हमारा बचपन का मेथड होना चाहिए, क्योंकि probability क्या है, ratio है, इसलिए ये सब करने की जरूरत ही नहीं है। लो इसको हमने मिटा दिया। अब देखो किसकी probability दी हुई है, पिंक की। एक सेकेंड, पिंक की probability पता है कितना, वन बाई थ्री। तो वन पिंक है, थ्री टोटल है, वन पिंक थ्री टोटल, तो ब्लैक प्लस येलो कितना होगा, तीन में से एक गया दो। ये हमने कहां से निकाला, ratio से। तो three minus one that is two, और यहां पे पिंक प्लस येलो कितना है, टेन। तो इस दो की वैल्यू कितनी हुई, टेन। तो दो का मतलब टेन। तो इन्होंने बोला बैग में कितनी बॉल्स हैं, total number of balls in the bag, तो टोटल तो तीन ही हुआ ना, तो तीन का मतलब पंद्रह। ये आप देख लीजिए, इसको समझ लीजिए कि probability भी ratio ही है, इस फंडे को यूज करिए। अगला सवाल देखते हैं। अब यहाँ पे सेम क्वेश्चन है, बट प्रॉब्लम सिर्फ यहाँ है कि दो बॉल्स निकाली गई, ठीक है। तो इसमें एक कॉन्सेप्ट यूज होता है। दो बॉल जब निकाली जाती हैं, जैसे पिंक निकाला गया, तो पिंक हमने भाई दो माना ना, एक्स सी टू, क्या पिंक नहीं येलो निकाला गया है ना, टू येलो कलर। तो इस तरह से करते हैं, four C two upon ten plus x C two. अब नॉर्मल आदमी को ये टफ लगता है, बिकॉज वो उनको लगता है कि ये सवाल टफ होगा क्योंकि एक्स एक्स आ गया है। probability का ratio तो वही है, फेवर अपॉन टोटल। अब ये सवाल कैसे करते हैं, जैसे मैं तुम्हें जल्दी से बता देता हूँ कि अगर कोई पूछे ना कल को एट सी टू, आठ में से दो चीज़ें सेलेक्ट करने के लिए, तो आप बोलना उसको एट इंटू सेवन और टू इंटू वन। अगर मान लो पूछ ले कोई एट सी थ्री, तो उसको बोलना eight into seven into six, three into two into one, ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो आपको। और इसको डिटेल में पढ़ाया हुआ है, वहाँ पे देख लेना आप, हमारे चैनल पे ही पढ़ाया हुआ है।
चलो अब देखते हैं। तो ये हमारा सवाल है, तो इसको मैंने क्या लिखा, फोर इंटू थ्री, नीचे टू इंटू वन आएगा। इसको हमने क्या लिखा, टेन प्लस एक्स, और फिर एक कम करूंगा, ten plus x minus one upon two into one. तो ये दोनों काट दिया हमने, और ये हमारा कितना है, टू बाई थर्टी फाइव। अब इसी चीज को क्या करते हैं, इसको मैं इरेज करता हूँ, जगह कम है तो मैं बारह और नीचे क्या लिखूंगा, टेन प्लस एक्स और एक्स प्लस नाइन। अब देखो मैंने क्या लिखा, twelve upon ten plus x nine plus x. Normal life में ये क्वाड्रेटिक बनेगा, नॉर्मल लाइफ में, क्योंकि ये दो बटे पैंतीस है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा फोकस करेंगे तो दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं ये लगातार, देखो मतलब जो भी होगा लगातार नंबर होंगे। तो हम थोड़ा सा फोकस करें, यहाँ ट्वेल्व है, हम इसको भी ट्वेल्व कर देते हैं, तो छः से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ कितना हुआ, छः से मल्टीप्लाई करना है, लेकिन करना नहीं है, खाली लिखा हुआ है बट करना नहीं है मल्टीप्लाई। अब देखेंगे कि क्या कॉन्जिक्यूटिव बनेगा, चलो देखते हैं। ऊपर रहने दो, मत छेड़ो। सात पाँच दो तीन। अब अगर ध्यान से देखोगे तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन इंटू फोर्टीन, यानी यहाँ इन ऊपर तो सेम है, देखो बारह बारह, तो इन दोनों की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, फिफ्टीन इंटू फोर्टीन, यानी टेन प्लस एक्स फिफ्टीन है और नाइन प्लस एक्स फोर्टीन है, तो एक्स की वैल्यू फाइव आ गई कि नहीं आ गई। तो इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हैं। जब वन बॉल सेलेक्ट करना हो तो दैट इज डैम इजी, जब दो बॉल सेलेक्ट करना हो तो थॉट प्रोसेस। तो आज के बाद probability में डरना मत, इसको अपना चैप्टर समझना। और कोई दिक्कत हो तो मुझे बताइए, मैं करूँगा डाउट क्लियर आपका। ध्यान रखिए अपना, खुश रहिए। पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिए।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.